बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ beef biryani की बहुत आसान झटपट से तैयार होने वाली Recipe शेयर करने वाली हूँ। बहुत आसान तरीके के साथ बनाना सिखाऊंगी, तो इसके लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, फुल वॉच करना है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले बर्तन में लिया है खुला पानी, इसमें एक चम्मच सिरका शामिल किया है और दो चम्मच यहाँ पे ऑयल के डाल देने हैं। इससे चावल बहुत खिले खिले बनेंगे, चिपकेंगे नहीं आपस में। और खुशबूदार बनाना है तो इसके लिए इसमें डाल दिए हैं लौंग, छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, दस से बारह इसमें काली मिर्चें डाली हैं और एक फूल बादियान का डाल देना है। बहुत ज़बरदस्त खिले खिले खुशबूदार राइस बनकर तैयार होंगे। और एक सब्ज़ इलायची और यहाँ पे डेढ़ चम्मच नमक का डाला है। पानी को उबाल लिया, तकरीबन दो से तीन मिनट में ये अच्छे से इसमें उबाल आ गया। तो यहाँ पे शामिल कर देना है एक घंटा पहले से भिगोए हुए राइस, इनको एक घंटा पहले भिगो दिया था, वो डाल दिए। चम्मच हिला दिया इसका और इसके बाद इसको फुली कुक कर लेना है। ये देखिए ये हो गए। अब इनको छान लेना है। अब करना ये है कि बर्तन में डाल देना है एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल का, एक बड़ा तेज़पात, एक टुकड़ा दालचीनी का, लौंग और काली मिर्चें। अब इसमें थोड़ी जायफल जवतरी डाली, एक लार्ज साइज़ का कटा हुआ प्याज डाल दिए। प्याज को रफली चॉप किया है, इसको बहुत ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बीफ की है तो वो उसके साथ ही नरम हो जाएगा। दो सब्ज़ इलायची, बादियान का फूल और यहाँ पे डाला है तीन पाव बीफ, ये डाल दिया। अच्छे से इसको एक से दो मिनट के लिए अच्छे से घी में फ्राई कर लेना है। अब इसमें डाल देना है लहसुन अदरक का पेस्ट। मैंने यहाँ पे लहसुन अदरक पाउडर लिया था, उसको दो चम्मच पानी में भिगो के वो डाला है। और एक लार्ज साइज़ का टमाटर, अच्छे से इसको भून लेना है। जितनी भुनाई अच्छी होगी उतना ही कमाल का तैयार होगा सालन, ग्रेवी इसकी। डेढ़ चम्मच नमक, एक चम्मच भर के यहाँ पे डाला है सुरख मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच पिसा हुआ धनिया। मसाले को मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से भून लिया दो मिनट। अब इसमें डाल दिया है इमली और दो हरी मिर्चें कटी हुई डाल देनी है, इसके साथ भून लिया। तो अब इसमें डाला है आधा कटोरी फेंटा हुआ दही, इसके साथ मसाले को मज़ीद पाँच मिनट के लिए भून लेना है। बहुत कमाल की झटपट से ये बनकर तैयार होगी। तो जैसे ही इसको पाँच मिनट भून लिया, पानी शामिल कर देना है इसमें और इसको प्रेशर लगाना है यहाँ तक कि बीफ अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट में जो है बीफ वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है। तो पंद्रह मिनट के बाद बीफ अच्छे से सॉफ्ट हो गया और मसाला भी अच्छे से भून लिया। अब बर्तन में सबसे पहले मसाला जो ग्रेवी तैयार की है बीफ की वो, और उसके ऊपर पुदीना, टमाटर के स्लाइसेस। फ्लेम इस वक्त लो है।
कुछ लेमन स्लाइसेस इस पर रख देने हैं, बहुत कमाल की खुशबू फ्लेवर आएगा। जो राइस छान के रखे थे उसकी लेयर, फिर से मसाले की ग्रेवी की जो लेयर है वो लगानी है। हरी मिर्चें, टमाटर, लेमन, पुदीना सब चीज़ें उसी तरतीब से इस पर डालनी है। यहाँ पे डाला है एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, फिर से चावल की एक लेयर लगाएंगे। अब फिर से इसके ऊपर चंद पत्ते पुदीना के डाल देने हैं, बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब इसके बाद इस पर थोड़ा जर्दा कलर डाल देना है थोड़े थोड़े फासले पे। लो फ्लेम करके इसको कवर करके 10 मिनट के लिए दम दे देना है। तो 10 मिनट के बाद माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त, दिखने में कमाल की और जायका तो इसका है ही लाजवाब, बहुत मज़ेदार beef biryani बनकर तैयार होगी घर के सादा मसालों के साथ। कोई biryani मसाला वगैरह इसमें नहीं डाला है, तो उसके बावजूद ये जो है दिखने में कमाल की, जायका बहुत बेहतरीन इसका बना है। आप इस Recipe को लाजमन ट्राई करें, आपकी फैमिली को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आप इस तरीके की मज़ेदार और Recipes देखना चाहते हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक और शेयर करें। मिलेंगे न्यू Recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।